हे गाइस, तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Second Round के काउंसलिंग में जो लोगों को सीट अलॉट हो गया है, अब उनको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, तो वो डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करेंगे और कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स इसमें लगाना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है, उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया था। अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो देख सकते हो। वीडियो का लिंक आई बटन में और साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाने वाला है। चलो अभी देख लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए अपने प्रोफाइल में साइन इन करना होगा। साइन इन करने के लिए आपको NCHM counselling की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। अब यहाँ पे अपना रोल नंबर, पासवर्ड और साथ ही सिक्योरिटी पिन देने के बाद सिंपली साइन इन कर देना है। जैसे ही आप साइन इन करते हो आपका जो प्रोफाइल है वो ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आप देख लोगे, अब यहाँ सिंपली आपने सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो यहाँ हाईलाइट हो रहा है इसके ऊपर में क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको UploadDocuments का ऑप्शन शो हो रहा है, तो यहाँ UploadDocuments पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाना है वो आप यहाँ पे देख लो। सबसे पहले तो आपको मार्कशीट लगाना है क्लास टेंथ का, या कोई भी एज प्रूफ आप लगा सकते हो। आपके लिए ईजी यही होगा कि आप टेंथ का मार्कशीट लगा दो। उसके बाद आता है ट्वेल्थ का मार्कशीट। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ट्वेल्थ का मार्कशीट नहीं है, तो आपके पास जो आपका डिजी लॉकर वाला है वो आप इसमें लगा सकते हो। और अगर अभी तक आप अपीयरिंग हो अपने ट्वेल्थ में तो आप एक अंडरटेकिंग लगा सकते हो। अंडरटेकिंग लगाने के बाद आपको टाइम मिल जाता है कुछ दिनों का, जिससे आप अपना रिजल्ट बाद में भी यहाँ पे शो कर सकते हो अपने कॉलेज में। उसके बाद आ जाता है एससी कैटेगरी सर्टिफिकेट। अब ये कैटेगरी सर्टिफिकेट उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो कि रिजर्व कैटेगरी में आते हैं। ये जनरल कैटेगरी वालों के लिए नहीं होता है, क्योंकि उनको कोई भी कैटेगरी, कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट दिखाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। ये सिर्फ OBC, EWS, SC and ST category वाले जो भी कैंडिडेट है उनको ये सर्टिफिकेट लगाना होता है। जो ओबीसी से है वो ओबीसी सर्टिफिकेट लगाएंगे, जो एससी और एसटी से है वो यहाँ पे एससी सर्टिफिकेट लगाएंगे। अब यहाँ पे आगे देख लेते हैं NCHM JEE admit card. Admit card आप सभी के पास होगा। वो एडमिट कार्ड भी जो जे डबल ई वाला एडमिट कार्ड है वो भी आपको यहाँ पे अटैच करना होता है। इसी के साथ साथ मेडिकल सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे लगाना होगा। मेडिकल सर्टिफिकेट का फॉर्मेट, मेडिकल सर्टिफिकेट कैसे बनाते हैं, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया था, आप वो वीडियो देख करके अपना काम आगे का कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट ने बना ही लिया होगा लगभग। तो चलो अब अपलोड करते हैं, बहुत सारी हो गई बातें। अब यहाँ पे अपलोड करने के लिए सिंपली जो चूज़ फाइल का ऑप्शन है इस पर हम लोगों ने क्लिक करना है। ध्यान से समझो, इन सारे प्रोसेस को आप अपने स्मार्टफोन, अपने एंड्रॉयड फ़ोन से भी कर सकते हो। जिनके पास लैपटॉप नहीं है तो वो लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं है तो फिर इस सारा प्रोसेस को आप अपने स्मार्टफोन से भी कर सकते हो। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने से पहले आप जान लो कि आपका जो डॉक्यूमेंट्स है वो पीडीएफ फॉर्म में होना चाहिए, जेपीजी या फिर इमेज फाइल उसका नहीं होना चाहिए, आपको पीडीएफ फाइल में बना करके रखना है। और जो फाइल का साइज़ होगा आपका वो 20 केबी से 200 केबी होना चाहिए, मतलब हो ही जाता है नॉर्मली। अगर नहीं होगा तो आपको एक तरीका बता देता हूँ, I love PDF करके एक साइट है, वहाँ पर जा कर के आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। मर्ज पीडीएफ को मर्ज करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, इमेज टू पीडीएफ कन्वर्टर भी है, और बहुत सारे ऑप्शन है वहाँ पे, आप देख लोगे, स्क्रीन पे मैं दिखा देता हूँ। और हाँ, ये कोई प्रमोशन नहीं था, आपकी हेल्प के लिए मैंने बताया। अब क्योंकि मैंने पहले से ही पीडीएफ बना करके रख लिया है, फाइल का साइज भी देख लिया है, सभी 200 केबी के अंदर ही है और सभी का रीनेम भी मैंने कर रखा है। तो सिंपली चूज़ फाइल करके मैं फाइल को सेलेक्ट करके यहाँ पे अपलोड करता जाऊँगा। अब एक बार जब सारा फाइल अपलोड हो जाए फिर हमने यहाँ पे सिंपली, अ, सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक करते ही आपके सामने में इस तरह से इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पे प्रीव्यू ऑफ अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपने कौन-कौन सा, अ, डॉक्यूमेंट अपलोड करा है और वो, वो डॉक्यूमेंट्स आपका सही तरह से अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है, ये सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ से click here, uh, for large view भी है, आप अगर बड़ा करके देखना चाहते हो वो भी यहाँ से आप देख सकते हो। जब आप, अ, सब चीज़ श्योर हो जाओ कि हाँ आपका ये सब सही है, फिर यहाँ आप राइट साइड में देख लोगे चेक एंड वेरीफाइड लिखा गया है, सेल्फ वेरीफाइड वाला, तो इस पर सिंपली सभी को क्लिक कर देना है, मतलब सेल्फ वेरीफाइड कर देना है कि हाँ भैया सब चीज़ जो भी है वो मैंने ही अपलोड किया है पूरे होशो हवास में। अब एक बार सभी को सेल्फ वेरीफाइड करने के बाद नीचे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना। अगर आपको लग रहा है कि कहीं कुछ गड़बड़ी है या फिर कोई गलत सा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आ गया है तो आप उसको चेंज कर सकते हो। चेंज करने के लिए यहाँ एडिट पे जैसे आप क्लिक करोगे आपको फिर से इसे, अ, मॉडिफाई करने का, डॉक्यूमेंट बदलने का, चेंज करने का, सही करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो हमने यहाँ सब कुछ सही सही अपलोड करा है, तो सिंपली फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पे फाइनल सबमिट करते हैं एक नया इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। तो यहाँ पे जो भी हम लोगों ने अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करा है वो सब कुछ दिख रहा है बहुत ही अच्छे तरीके से। अब कुछ देर के बाद, अ, हम लोग चेक करेंगे कि हमारा डॉक्यूमेंट्स जो है वो वेरीफाई हुआ या नहीं, या फिर किसी तरह का अगर डिस्क्रिपेंसी निकल के आता है तो वो हम लोगों को बाद में पता चल जाने वाला है। अब डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद जो हमारा नेक्स्ट प्रोसेस होता है, जो नेक्स्ट स्टेप है, वो होता है पे सीट एक्सेप्टेंस फ़ी, जो फोर्टी थाउजेंड हमें पे करना होता है काउंसलिंग प्रोसेस में, उसको पे करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। तो कैसे फी, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी कैसे पे करते हैं उसके लिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अभी के लिए इतना ही, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो NCHM counselling और Hotel Management से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए hotel management helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। अगर अभी तक INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो हम INSTAGRAM पे फॉलो करें, क्योंकि वहाँ भी अपडेट्स आती रहती हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।